जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने चैनल BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करते हैं।
बेहशंकर चक्रवर्ती।
तबीयत ख़राब होने की वजह से हम वीडियो नहीं डाल पा रहे थे और इस वीडियो के साथ जो MAHASHIVRATRI की वीडियो है उसके साथ ही हम फिर से वीडियो डालना शुरू कर रहे हैं। और जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको पता होगा कि हमारे घर में हमारा एक महादेव मंदिर है, महाकाली का मंदिर है और जगन्नाथ जी का भी मंदिर है। तो इस, इस बार भी हम गांव आए हुए हैं MAHASHIVRATRI मनाने के लिए। लास्ट ईयर भी मैंने MAHASHIVRATRI पर वीडियो डाला था, लेकिन इस बार भी मैं छोटा सा वीडियो डाल रही हूँ। MAHASHIVRATRI इस बार दो दिन मनाई जा रही है, अट्ठारह को और उन्नीस को। अट्ठारह तारीख को चतुर्दशी रात को आठ बजकर दस मिनट से शुरू हो रही है। तो MAHASHIVRATRI का जो व्रत है वो रात को होती है, तो चतुर्दशी अगर रात को पड़ेगी तो MAHASHIVRATRI मनाई जाती है। जो लोग इसको मानते हैं तो उनके लिए अट्ठारह तारीख को है, और जो लोग सूर्योदय को चतुर्दशी मानते हैं उनके लिए उन्नीस तारीख को है। लेकिन हमारे यहाँ पर अठारह तारीख को है, तो हम आज ही मना रहे हैं, लेकिन ये वीडियो शायद एक दो दिन बाद आएगा। तो चलिए देखते हैं कि हमारे घर में पूजा किस तरीके से होती है। लास्ट ईयर भी मैंने एक बड़ा वीडियो डाला तो उसमें बताया हुआ था, तो फिर भी मैं इस बार छोटा सा वीडियो डाल के आपको दिखाऊंगी। तो अभी हमारे काली मंदिर में हैं और यहाँ से ही सारी चीज़ें महादेव के मंदिर में जाएगी। और यहाँ पर जो सामान रखा हुआ है सामग्री, ये सब भगवान जी की स्नान की सामग्री है। मतलब सुबह की जो पूजा होगी, स्नान भगवान का होगा, उसी की ये सामग्री है। और यहाँ पर ये है पुष्प, और जो गजरा माला होती है रजनीगंधा, गुलाब और गेंदे की, ये माला जो है सुबह ही हम दे देंगे और रात को अरक फूल की माला देंगे। और ये माला है नंदी महाराज के लिए। तो वहाँ पर हमारे वहाँ पर दो नंदी महाराज हैं, तो दो मालाएँ जाएंगी। और ये गुड़हल के फूल जो हैं वो माँ पार्वती के लिए जाएंगी। और ये है केतकी। और MAHASHIVRATRI के दिन वो सारे फूल भगवान शंकर को चढ़ाए जाते हैं जो वर्जित होते हैं साल भर, उनके ऊपर चढ़ाए जाना। तो उसमें सबसे पहले है केतकी। तो केतकी हर साल दिया जाता है MAHASHIVRATRI पर महादेव को। और ये है अरक फूल। अभी हम सिर्फ फूल दे रहे हैं, लेकिन इसकी माला दी जाएगी रात को। और बहुत जगह पर समी का फूल और आम के फूल भी चढ़ाए जाते हैं, लेकिन वो हमारे यहाँ पर नहीं चढ़ाए जाते। हमारे यहाँ पर कनेर फूल, अपराजिता फूल और केतकी ये सब चढ़ाए जाते हैं, तो वो सब इसमें हैं। तो ये जाएंगी फूल भगवान जी के सबसे पहले जो पूजा होगी उसके लिए। ये सुबह का है। और यहाँ पर ये फल हैं, यहाँ पर आधे जाएंगे भोग होने के लिए और आधे जाएंगे साबुत फल भगवान को दिया जाएगा। ये एप्पल है और ये है संतरा और ये है पोमेग्रेनेट, ये अंगूर है। और यहाँ पर ये है केला, ये साबुत चढ़ाया जाएगा एक। और ये है गुआवा और ये है बेर। और बेर चढ़ाना भगवान को MAHASHIVRATRI के दिन काफ़ी शुभ माना जाता है, क्योंकि भगवान की जी के ऊपर जो बेर आप चढ़ाएंगे, अगर वो आके आप सेवन करते हैं उसको लाके, तो बहुत सारे रोग के आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो ये नींबू है, ये भी चढ़ाया जाता है, लेकिन नारियल नहीं चढ़ाया जाएगा। और चीकू चढ़ाया जाएगा और ये, ये दो केले हैं वो भी चढ़ाए जाएंगे, लेकिन जो नारियल अभी हमने रखा है ये नहीं चढ़ाया जाएगा। ये सिर्फ उसको सिर्फ़ वहाँ पे भोग के लिए रखा गया है। और ये भगवान की स्नान की सामग्री है। इसमें घर्षण होगा शिवलिंग के ऊपर। ये केला है, मिश्री है और इसमें दही, दूध, मक्खन जाएगा और उसके साथ उसमें चढ़ाई जाएगी गांजा। गांजा को लेकर लोगों में बहुत भ्रांत धारणाएँ हैं कि भगवान जी नशा करते हैं, भाँग, धतूरा और ये सब खाते हैं और इसलिए उनको गांजा चढ़ाया जाता है, लेकिन बिल्कुल नहीं। गांजा चढ़ाना और धतूरे का फल जो है उसको चढ़ाने का एक ही मतलब है, क्योंकि जब भगवान जी ने हलाहल का पान किया था तो उनको ठंडक पहुँचाने के लिए गांजा और धतूरे का फल दिया गया था, क्योंकि ये जड़ी बूटी है, इसलिए गांजे का इस्तेमाल होता है, इसलिए नहीं कि भगवान नशा करते हैं तो उनको दिया जाता है। तो ये है दूध, दही, मक्खन। एक ये जो दो बॉटल आप देख रहे हैं, अभी तो जिन्होंने दिया है वो बॉटल में दिया है, तो हम उसको लोटे में ले जाकर भगवान जी के ऊपर इसको डाला जाएगा दूध, एक पंचामृत में जाएगा, एक स्नान होगा और दही है और ये मक्खन है। ये चारों चीज़ें, ये जो अभी मैंने दिखाया कि घर्षण भोग है, उसमें जाएगी, भगवान जी का स्नान होगा। तो यहाँ पर सुबह हम ज़्यादा कुछ भोग नहीं चढ़ाते, क्योंकि जो मुख्य भोग है वो चढ़ेगी शाम को। वैसे भी रात को आठ बजकर दस मिनट पर ही चतुर्दशी शुरू हो रही है। और ये थाली है माँ पार्वती के लिए, उनके लिए ये साड़ी है, ये दी जाएगी। और यहाँ पर दो शिवलिंग हैं हमारे यहाँ पर, तो दे उपनयन है यहाँ पर, ये उनको अर्पण किया जाएगा सुबह। और यहाँ पर धूप है और ये श्रृंगार की सामग्री है, आलता है, सिंदूर है, चूड़ी है, काजल है, तो ये सारे सामग्री माँ के लिए हैं। और यहाँ पर हमने एक छोटा सा दीप दिया हुआ है और धूप दिया हुआ है। और सबसे पहले बहुत सारी सामग्रियाँ ऑलरेडी मंदिर में चली गई, परफ्यूम, चंदन, बड़ा वाला धूप, वो सब कुछ ऑलरेडी हमारे जो पुजारी हैं वो लेके जा चुके हैं। और यहाँ पर हमने थाल में और भी कुछ सामान रखा है। ये है दुर्बा, जो नंदी महाराज के लिए है, उनको दुर्बा अर्पण किया जाता है। तो ये है, ये श्रृंगार की सामग्री माँ के लिए है। और छोटा वाला दीप हम अभी दे रहे हैं और जो बड़ा वाला धूप है, दीप है, वो शाम को जाएगी, दो जाएगी, एक महादीप होगी और दूसरी हमारे घर की तरफ से होगी। तो अभी सुबह है, अभी पूजा नहीं हुई है हमारे घर, महाकाली के मंदिर में भी अभी तक पूजा नहीं हुई है। तो हमारे जो पंडित जी हैं वो महादेव के मंदिर में व्यस्त हैं अभी। तो ये सुबह की सामग्री है जो जाएगी अब मंदिर में पूजा होने के लिए। तो ये है हमारा मंदिर, छोटा सा मंदिर है लेकिन बहुत ही प्यारा है। और हमारे यहाँ पर दो शिवलिंग पूजा होते हैं, एक है मुक्तेश्वर जो थोड़ी छोटे हैं और दूसरे हैं पाटेश्वर, वो साइज़ में थोड़े बड़े हैं। तो इन दोनों शिवलिंग की यहाँ पर पूजा होती है। तो अभी महाशिवलिंग के ऊपर जलाभिषेक हो रहा है। और जब शिवलिंग के ऊपर जलाभिषेक करते हैं, बहुत लोग गलत तरीके से करते हैं, सीधा ले जाके महादेव के ऊपर जल ढाल देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि शिवलिंग के दाहिने ओर गणपति जी विराजमान करते हैं, बाईं ओर कार्तिक जी, और बीच में माँ अशोक सुंदरी जो महादेव की बड़ी सुपुत्री हैं, और जो जहाँ पर शिवलिंग है वहाँ पर माँ पार्वती का कर कमल विराजमान है। तो सबसे पहले गणेश जी के ऊपर चढ़ाना चाहिए, उसके बाद कार्तिक जी के ऊपर, उसके बाद अशोक सुंदरी जी के ऊपर, उसके बाद माँ पार्वती और उसके बाद महादेव।
तो इसी तरीके से ही जलाभिषेक करना चाहिए और जब भी आप जलाभिषेक करें, इसका बात का ध्यान रखें कि जो जल छिड़क के आपके पैर में नहीं गिरना चाहिए, इसलिए धीरे से ही भगवान जी के ऊपर जल ढालना चाहिए मतलब जलाभिषेक करना चाहिए। तो हमारे हस्बैंड यहाँ पर जलाभिषेक कर रहे हैं और हमारा भतीजा भी यहाँ पर है, दोनों आए हुए हैं जाप करने के लिए और अभिषेक करने के लिए।
गृहाण स्मदं कृतं जपं जपं सिद्धि भवतु मे देव मे देव तत्प्रसादात् महेश्वर।
तो अभी वो लोग दिन में जाप करके जाएंगे। सुबह की पूजा हो चुकी है और ये जो छोटे छोटे फ्लावर्स आप देख रहे हैं, ये सोल से तैयार हुए हैं। अगर किसी की तबीयत ख़राब होती है तो भगवान को ये मन्नत के रूप में दिया जाता है। ये फूल छतरी उसको बोलते हैं। इसको देने से ऐसा मान्यता है कि सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। तो अभी शाम की पूजा की तैयारी हमारे यहाँ पर हो रही है। जो भोग है उसकी तैयारी यहाँ पर हो रही है और कुछ सामग्री होगी जो मंदिर में जाएगी। नौ प्रकार के यहाँ पर हमें फल देने होंगे तो फल काटा जाएगा और ये दीप घर की तरफ से जाएगी मंदिर में जलने के लिए, क्योंकि सुबह हमने छोटा दीप दिया था और शाम को बड़ी दीप जाएगी। तो फल दिया जाएगा नौ प्रकार के फूल। जब भी आप फल देते हैं तो अजुग्म संख्या में दीजिए। और उसके अलावा सफ़ेद मिठाई भगवान जी को इस दिन चढ़ाई जाती है, क्योंकि MAHASHIVRATRI के दिन अगर आप सफ़ेद मिठाई चढ़ाएंगे भगवान जी को तो महादेव जी बहुत प्रसन्न होते हैं। तो यहाँ पर हमने चार प्रकार के सफ़ेद मिठाई रखी है। खासकर MAHASHIVRATRI की पूजा के दिन इसकी खास मान्यता होती है सफ़ेद मिठाई की, इसलिए चढ़ाई जाती है। तो ये है सौंदेश, ये है मलाई रोल, ये है दूध पेड़ा और ये है खीर कदम और यहाँ पर ये नारियल है, ग्रेटेड नारियल है और ये दही का छेना है। और नारियल और दही का छेना में हम शक्कर डालेंगे। और यहाँ पर पंचामृत बनाने के लिए हमने नारियल रखा है, इसमें मिश्री जाएगी, दूध जाएगी, केला जाएगा, नारियल जाएगी और गांजा भी जाएगा। और ये जो दीप आप दिख रहे हैं, जैसा मैंने कहा कि ये शाम को जलेगी और जो महादीप है वो ऑलरेडी मंदिर में जा चुका है। उसमें तकरीबन दो किलो घी जाता है। तो हमारे घर से तो एक किलो दिया जाएगा और जो बाकी के जो हमारे पड़ोसी हैं, क्योंकि उनको भी महादीप में घी देना होता है तो वो भी देंगे। तो वो मंदिर में मैं आपको दिखाऊंगी। लास्ट टाइम मैंने घर में दिखाया था, वो मंदिर में आपको दिखाऊंगी वो दीप। तो अभी हम रेडी हो चुके हैं जाने के लिए। तो ये देखिए, ये फल, पंचामृत और ये धूप है, ये बड़ा वाला धूप है क्योंकि सारी रात जलेगा, तो ये बड़ा वाला धूप हमने यहाँ पर लिया है। और ये जो पुष्प माला है ये अरक फूल की माला है। ये देखिए, सुबह हमने रजनीगंधा का गजरा भेज दिया था और प्रदोष पूजा के लिए ये अरक फूल की माला है। ये दो मालाएं हैं, दो शिवलिंग हैं, दो मालाएं हैं। ये धूप है और ये दीप है जो घर की तरफ से जाएगा मंदिर में जलने के लिए। और अरक फूल का हमने साइड में रखा है, वो भी दिया जाएगा। और ये पंचामृत है। और इसके बाद यहाँ पर ये फल हैं और मिठाई है जो मैंने आपको दिखाया था, सफ़ेद मिठाई है वो जाती है। और उसके बाद ये है फल, यहाँ पर नौ तरीके के फल हैं। अंगूर है, केला है, अनार है, एप्पल है, चीकू है, बेर है, गुआवा है, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो इसको लेकर, और ये है गंगा जल, यहाँ पर हम गंगा जल तांबे के पात्र में लेके जा रहे हैं। इतना सारा गंगा जल तो हमारे यहाँ पर नहीं मिलता, इसलिए पानी में हमने गंगा जल मिलाया हुआ है। और हमेशा आप याद रखें, गंगा जल में पानी मत मिलाइए, पानी में गंगा जल मिलाइए जब आप अभिषेक करें। और जल हमेशा तांबे के लोटे में ही महादेव का अभिषेक करें। कोई सोना चांदी होगा तो अलग बात है, लेकिन तांबे के लोटे से ही इनका अभिषेक करें। तो अभी हम मंदिर में आ गए हैं, तो हमारी पुजारी दूसरे लोगों का अभी यहाँ पर पूजा हो रही है, तो इनका भोग वगैरह लगा है। तो ये महादीप है, जो बड़ा वाला जो दीप जो मंदिर की चूड़ा में जाएगा, आ, मतलब मंदिर का जो कलश होता है वहाँ पर बिठाया जाएगा। और महादीप के दर्शन के बाद ही जो व्रतधारी होते हैं, जो सारी रात नहीं जागेंगे, उनका व्रत खुलता है महादीप के दर्शन के बाद। तो अभी बहुत प्रदोष पूजा के लिए बहुत सारे लोग आए हुए हैं। और देखिए मंदिर का क्या हाल बना रखा है। तो ये है हमारा मंदिर का भीतर का हिस्सा। बहुत छोटा सा मंदिर है, लेकिन बहुत प्यारा मंदिर है। और जैसा मैंने कहा था, हमारे यहाँ पर दो शिवलिंग की पूजा होती है। एक है मुक्तेश्वर जि, जिनका साइज़ थोड़ा छोटा है, और दूसरे हैं पाटेश्वर। ये दोनों शिवलिंग हैं हमारे यहाँ पर पूजा होते हैं। तो दोनों को ही साज श्रृंगार सुबह से किया गया था, लेकिन बहुत सारे लोग बाद में आ रहे हैं। तो जो मुक्तेश्वर हैं उनका श्रृंगार हटा दिया गया है, क्योंकि उनका अभी बड़ श्रृंगार वेश होगा हमारी पूजा ख़त्म होने के बाद, क्योंकि हमारे घर की क्योंकि हमारे मंदिर है तो हमारे घर की पूजा ख़त्म होने के बाद ही बड़ श्रृंगार वेश होगा। लेकिन पाटेश्वर को अभी भी सुबह के श्रृंगार से ही वो अभी भी बैठे हुए हैं। तो ये महादीप है, ये चूड़ा में जाएगी, इसमें वो काफ़ी बड़ा होता है ये महादीप। और ये भोग वगैरह लेकर आए हैं हमारे जो मतलब पड़ोसी हैं, ये सब बंगाली हैं, ये सब बंगाली हैं। और ये मेरी जेठानी है, वो उनके साथ बैठकर <laughs> गप्पे लड़ा रही हैं। और क्योंकि हमें मंदिर के अंदर जाप करना है तो हमें तो थोड़ा टाइम लगेगा। और मेरी जेठानी जी सुबह चले आई थी, लेकिन मैं सुबह नहीं आई थी, वो चले आए थे सुबह। और क्योंकि हमारे यहाँ पर दो शिवलिंग है, तो हमारे यहाँ पर दो नंदी महाराज हैं, दो शिवलिंग के लिए। ये बड़े वाले नंदी महाराज हैं और ये छोटे वाले नंदी महाराज हैं। बहुत ही प्यारे प्यारे नंदी महाराज हैं। तो अभी हमारी पूजा शुरू होगी। अभी हमारी पूजा शुरू हो चुकी है और भगवान जी का स्नान हो चुका है, गंगा जल, दूध, मक्खन, दही सबके साथ भगवान जी का अभिषेक हो चुका है और भगवान जी का अभी श्रृंगार हो रहा है। और श्रृंगार होने के बाद और बाकी भी कोई लोग हैं उनकी भी पूजा होगी, तो उनके पूजा ख़त्म होने के बाद यहाँ पर महादीप उठेगा।
और जो हमारे पंडित जी हैं, वो हमारे भगवान जी को सजा रहे हैं। बहुत सारे लोग अभी बाहर वेट कर रहे हैं, जब हमारी पूजा ख़त्म होगी तो वो भी आकर अपनी पूजा करेंगे। इसलिए एक शिवलिंग जो है वो सुबह से श्रृंगार करके बैठे हैं, लेकिन जो दूसरे शिवलिंग है, जो मुक्तेश्वर हैं, जो मेन मतलब भगवान हैं इस मंदिर के उनको ऐसे ही रखा गया है क्योंकि जो भी आएगा उसको भी पूजा करनी है। तो ये हमारी पूजा ऑलमोस्ट समाप्त हो चुकी है और अभी हम जाएंगे घर में क्योंकि हमारा भी जाप ख़त्म हो चुका है। और जो MAHASHIVRATRI की जो महादीप उठेगी उसके दर्शन करवाने हम आपको ज़रूर लेके आएंगे, क्योंकि उसको देखना भी बड़ा भाग्य होता है। महादीप को देखना, जैसे एकादशी का दीप देखना होता है, चतुर्दशी का दीप देखना भी बड़ा भाग्य की बात होती है। जब हम एकादशी करते हैं तो भगवान नारायण को वो दिन समर्पित होता है और चतुर्दशी का दिन भगवान महादेव को समर्पित होता है। और ये हमारे मंदिर का भीतरी हिस्सा है, यहाँ पर भगवान गणपति जी का निवास है। और बहुत सारे लोग जो छोटे-छोटे यहाँ पर शिवलिंग दान करके गए हैं, जो लाते तो हैं लेकिन घर में पूजा नहीं करते, मंदिर को दान करते हैं। और यहाँ पर महाकाली की तस्वीर, और इस तस्वीर आप तीनों कालियों को, माँ को देख सकते हैं, दक्षिणेश्वर काली, माँ तारापीठ काली और कालीघाट की काली, तीनों काली माँ को आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर भी बहुत सारे, जैसा मैंने कहा, छोटे-छोटे शिवलिंग हैं और माता पार्वती और प्रभु महादेव का जोड़े का भी एक यहाँ पर मूर्ति है। और क्योंकि आज शिव विवाह है तो माँ को भी कुछ श्रृंगार की सामग्री समर्पित की गई है। और वो यहाँ पर पीछे हैं, जो हमारे पंडित जी हैं उनके पीछे हैं, जिसको सुबह मैंने दिखाया था माँ को श्रृंगार की सामग्री। और इस मूर्ति में ये देखिए, थोड़ा दिख नहीं रहे हैं, ये माँ पार्वती और प्रभु महादेव की ये जुगल मूर्ति है। तो अभी यहाँ पर हमारी पूजा समाप्त हो चुकी है। तो अभी जब रात को महादीप उठेगा तब हम आके आपको दिखाएंगे। अभी मंदिर से महादीप निकल चुका है, अभी दस बज रहे हैं, मंदिर से महादीप निकल चुका है और तीन बार मंदिर की वो प्रदक्षिणा करेंगे। अ, मेरे हस्बैंड जो है वो जल छिड़क कर आगे जा रहे हैं, क्योंकि महादीप जिस रास्ते से जाएगा वो रास्ता शुद्ध होना चाहिए। और जितनी बार मंदिर की परिक्रमा करेंगे उतनी ही बार मंदिर के सामने आकर महादेव को प्रणाम करेंगे, फिर वापस से परिक्रमा शुरू करेंगे। महादेव की परिक्रमा की यही विधि होती है। महादेव की नहीं, अगर जब भी आप मंदिर की परिक्रमा करें तो विधि यही होती है कि जब आप एक बार परिक्रमा शुरू करें, भगवान जी के सामने से ही शुरू करें, और जब वापस से आप भगवान जी के सामने आए उनको प्रणाम करें, फिर से प्रदक्षिणा शुरू करेंगे। तो वे होती है विधि। तो इस तरीके से तीन बार मंदिर की प्रदक्षिणा होगी और उसके बाद महादीप लेकर ऊपर उठा जाएगा।
तो अभी महादेव की प्रदक्षिणा हो चुकी है तो अभी वो ऊपर लेके जाएँगे जो मतलब उसका चूड़ा होता है, जो मंदिर का चूड़ा होता है ऊपर का हिस्सा तो जो हमारे पुजारी हैं वो सबसे पहले सीढ़ी से ऊपर जाएँगे और उनके पीछे पीछे मेरे हस्बैंड जो हैं वो दीप लेकर जाएँगे मंदिर के चूड़ा के ऊपर और वहाँ पर स्थापित होगी। सबसे पहले हमारे यहाँ पर ना जो सबसे जो कलश जहाँ पे होता था ना वहाँ पर दीप लगाई जाती थी, लेकिन उसके बाद का ना दीप का साइज़ थोड़ा बड़ा हो गया और जो स्टैंड वहाँ पर रखा हुआ था दीप लगाने के लिए वो थोड़ा छोटा साइज़ का था, तो दीप वहाँ पे मतलब रह नहीं पाता था। इसलिए जो मंदिर का जो सेकंड हिस्सा है, दूसरा हिस्सा है, दूसरा स्थान है, वहाँ पर दीप की स्थापना होती है। अभी ये महादीप गया ऊपर, तो अभी इसको ले जाके अभी ऊपर रखेंगे। ये देखिए, ये है महादीप। अभी यहाँ पर पाँच छः साल से यहाँ पर महादीप रह रही है, कलश के पास नहीं रह रही है, क्योंकि कलश के पास जो स्टैंड था वो इतना बड़ा दीप वो नहीं कैरी कर पाता, इसलिए हम यहाँ पर उसको रख रहे हैं। और ये दीप तकरीबन दो दिन तक जलेगी, हर साल दो ढाई दिन तक, कभी कभी तो तीन दिन तक जलता है। तो ये जलेगा अभी यहाँ पर। तो इसी के साथ ही MAHASHIVRATRI का उद्यापन हो चुका है उन व्रतधारियों के लिए जो सारी रात नहीं जगेंगे, और जो सारी रात जगेंगे वो तो मंदिर के अंदर ही आ, मतलब उनकी पूजा की व्यवस्था की गई है, वो सारी रात वहाँ पे जगेंगे। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली, हर हर महादेव।